Hello friends, मैं Industrial Pharmacy one BP five zero two D के इस वीडियो में हम लोग यूनिट फाइव में Pharmaceutical Aerosols में Component of Aerosol Package के Part~2 में वाल्व्स और Actuators के बारे में डिटेल में बात करेंगे। इसके Part~1 में हम लोगों ने प्रोपेलेंट और कंटेनर के बारे में बात कर लिया है, तो अगर वो वीडियो आपसे मिस हो गया है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप उसको भी अच्छे से देख सकते हैं। आज हम लोग इस वीडियो में इसके Part~2 में वाल्व्स और Actuators के बारे में डिटेल में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महमताब सिंह, तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे Component of Aerosol Package के बारे में बात करते हैं तो इसका जो Part~1 था उसमें हम लोगों ने प्रोपेलेंट के बारे में बात कर लिया था, जो कि हमारे एरोसॉल Package का जो हार्ट है वो कहलाता है, और उसमें हम लोगों ने कंटेनर के बारे में डिटेल में बात कर लिया था कि जो हमारे कंटेनर्स हैं वो हम लोग किन किन मटेरियल्स के कंटेनर्स को बेसिकली यूज़ करते हैं। तो अगर हम लोग सिंपली यहाँ पे बात करें तो अगर ये एक कोई ये हमारा डिओड्रेंट है, अगर हम लोग इसके बारे में बात करें तो यहाँ पे इसके अंदर जो हमारा कंटेंट है वो एक जो प्रोपेलेंट है उस, उसके थ्रू अंदर है। तो यह हम जब इसके वाल्व को ओपन करते हैं, एक्चुएटर को प्रेस करते हैं, तो हमारा कंटेंट हमें यहाँ पे एक्सपेल आउट होते हुए प्रेशर के साथ में बाहर निकलते हुए देखने को मिलता है। उसके बाद में ये जो इसका हमारा आउटर है, ये हमारा जो कंटेनर है वो बेसिकली यहाँ पे होता है। उसके बाद में जो कंटेंट है उसको प्रॉपरली हमारे कंटेनर से बाहर निकालने के लिए इसके अंदर जो वाल्व है वो यहाँ पे होते हैं। तो इस प्लेस पे देखें तो ये हमारा जो वाल्व की यहाँ पे एक तरह से असेंबली है वो है, और ये हमारा एक्चुएटर है जिसके थ्रू हमारा कंटेंट हमें बाहर निकलते हुए देखने को मिलता है। तो इस वीडियो में हम लोग एक्चुएटर और वाल्व के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग जो वाल्व्स हम लोग अपने एरोसॉल के कंटेनर में यूज़ करते हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग जो एरोसॉल का वाल्व है उसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारे यहाँ पे मल्टी फंक्शनल होते हैं, मतलब इससे हमें काफ़ी सारे काम होते हुए देखने को मिलते हैं। तो अगर हम लोग इसके फंक्शंस के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो भी हमारा कंटेंट है हमारे कंटेनर के अंदर उसको डिज़ायर्ड फॉर्म में जो यहाँ पे डिलीवर करने के लिए हमारा जो वॉल्व है वो प्रॉपरली कैपेबल होना चाहिए। उसके बाद में जो अगला इसका फंक्शन है कि ये आसानी से ओपन और आसानी से क्लोज होते हुए हमें देखने को प्राप्त होना चाहिए। और अगर हमारा जो वहाँ पे होता है मेडिकेशन, अगर उसका एक गिवन अमाउंट, एक निश्चित अमाउंट अगर हमें उस प्लेस पे वो डिलीवर करना होता है तो फिर उस कंडीशन में उसके लिए भी ये हमें कैपेबल बेसिकली होना चाहिए। तो सिंपली हम लोग कह सकते हैं कि हमारा जो यहाँ पे होता है एरोसॉल का वाल्व, उसके आ, हमारे काफ़ी सारे फंक्शन हैं। उसमें जो कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शन है वो क्या है कि जो कंटेंट है उसको वो डिज़ायर्ड फॉर्म में डिलीवर करने के लिए कैपेबल हो, आसानी से ओपन हो जाए, आसानी से क्लोज हो जाए। और अगर जो हमारा वहाँ पे मेडिकेशन है उसका एक निश्चित अमाउंट हमें डिलीवर करना है तो वो भी उससे हमें होते हुए देखने को प्राप्त हो। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं कि जो हमारे वॉल्व्स होते हैं उनका जो कंस्ट्रक्शन है उसके लिए हम लोग कौन से मटेरियल्स को यूज़ करते हैं, तो जो हमारा फूड ड्रग और एडमिनिस्ट्रेशन है, एफडीए है, उसके द्वारा अप्रूव्ड हमारे जितने भी मटेरियल हैं उनको हम लोग अपने एरोसॉल के वॉल के कंस्ट्रक्शन में बेसिकली यूज कर सकते हैं। तो सिंपली हम लोग यहाँ पे ऐसे मटेरियल को वॉल के कंस्ट्रक्शन में बनाने में यूज़ करते हैं जो कि एफडीए द्वारा अप्रूव्ड होते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं तो जो हमारा यहाँ पे होते हैं एरोसॉल, वो जो उसके हमारे वॉल्व्स हैं वो बेसिकली हमें दो प्रकार के देखने को मिलते हैं। पहला हमारा जो होता है यहाँ पे कॉन्टिन्यूअस स्प्रे वाल्व है वो होता है, दूसरा हमारा यहाँ पे मीटरिंग वाल्व यहाँ पे होते हैं। तो अगर हम लोग कॉन्टिन्यूअस स्प्रे वाल्व के बारे में बात करते हैं तो इसमें क्या है, जैसे ही हम लोग एक्चुएटर को प्रेस करें तो जो भी कंटेंट है वो कॉन्टिन्यूसली तब तक वहाँ पे हमें निकलते हुए देखने को प्राप्त हो जब तक कि हम लोग उसको फिर से छोड़ न दे। तो वो जो हमारा वाल्व है वो हमारा कॉन्टिन्यूअस स्प्रे वाल्व होता है। और अगर हम लोग जो हमारा मीटरिंग वाल्व है उसके बारे में बात करते हैं तो उसमें अगर हम लोग एक बार प्रेस करें तो एक निश्चित अमाउंट जो हमारा कंटेंट है वही हमें डिलीवर होते हुए देखने को प्राप्त हो। तो इस तरीके से हमारे वाल्व को बेसिकली हम लोग दो भाग में डिवाइड करने का काम करते हैं, दो टाइप्स में डिवाइड करने का काम करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग कॉन्टिन्यूअस स्प्रे वाल्व के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग कॉन्टिन्यूअस जो स्प्रे का वाल्व है उस, उसके बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो हम लोगों ने इस प्लेस पे लिया, अगर हम लोग इसके बारे में बात करें तो ये हमारा एक तरह का कॉन्टिन्यूअस स्प्रे वाला वाल्व है कि मीन्स अगर इसको हम लोग अगर यहाँ पे अगर करते हैं प्रेस तो हमें हम इसको जब तक वो दाबे रहेंगे तब तक इसका कंटेंट हमें बाहर निकलते हुए देखने को प्राप्त होगा। उसी के अगेंस्ट अगर हम लोग जो हमारा यहाँ पे होता है कह सकते हैं कि अगर हम लोग इसके बारे में बात करें तो इस जो इसमें क्या है कि अगर हम लोग एक बार अगर इसको दाबते हैं तो जो निश्चित अमाउंट इसमें से वो निकलता है और उसके बाद में ये क्लोज हो जाता है। तो इस तरीके से हमारे जो वाल्व है वो हमें यहाँ पे जो हमारा कॉन्टिन्यूअस स्प्रे वाल्व है उसका भी हमें उस टाइप का भी वाल्व देखने को मिलता है। और यहाँ पे हमें मीटरिंग जो हमारा वाल्व है जिसमें एक निश्चित अमाउंट हमारा कंटेंट बाहर निकलता है वो भी देखने को मिलता है। तो यहाँ पे मैंने इनको स्प्रे किया, बड़ी अच्छी स्मेल आ रही है, आप लोगों को भी फील हो रही होगी। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं कि जो हमारा कंटिन्यूअस स्प्रे वाल्व होते हैं उनके हमारे यहाँ पे क्या-क्या पार्ट्स होते हैं। तो इसमें हमें काफ़ी सारे पार्ट्स देखने को मिलते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला पार्ट है वो हमारा जो होता है फेरूल या माउंटिंग कप है, वो बेसिकली यहाँ पे होता है। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारा होता है कह सकते हैं फेरूल है या माउंटिंग कप है उसके बारे में बात करते हैं तो जो भी हमारा कंटेनर है उससे वॉल्व प्रॉपरली हमें अटैच होते हुए देखने को प्राप्त हो, इसके लिए हमारा यहाँ पे जो फेरूल है वो बेसिकली यहाँ पे होता है। तो अगेंस्ट यहाँ जो हम लोग यहाँ पे अगेन आते हैं तो ये जो हमारा हिस्सा है ये बेसिकली हमारा जो होता है माउंटिंग कप या जो हमारा होता है फेरूल वो बेसिकली यहाँ पे है। तो इस कंडीशन में ये हमारे कंटेनर को और जो वॉल्व है इसके अंदर का जो हमारा जो वॉल्व की असेंबली है उसको यहाँ पे आपस में अटैच करने के लिए इसको बेसिकली हम लोग यूज़ करते हैं। और ये अधिकतर जो हमारा टिन प्लेट स्टील है उसकी फॉर्म होती है या इसको हम लोग जो हमारा एल्युमिनियम है उसकी ये बनी हुई होती है। तो अगर हम लोग इस प्लेस पे देखें तो ये हमारा कुछ स्टील का है या हमारा वो टिन प्लेट स्टील टाइप का है, तो इसका हमारा ये जो है बेसिकली फॉर्म होता है। और इस कंडीशन में अगर हम लोग इस प्लेस पे अगर देखते हैं तो इसका जो अंदर का साइड होता है, जो इसके यहाँ पे जो एक जो इसके अंदर का साइड है वो हमारा जो कंटेंट है, इसके अंदर का कंटेंट है उसमें हमें एक्सपोज होते हुए देखने को मिलता है। तो यहाँ पे अगर हम लोग इसके बारे में बात करें तो इसके जो अंदर का साइड होगा, इसके जो हमारा इनसाइड है वो हमारा जो कंटेंट इसके अंदर है उससे हमें एक्सपोज होते हुए देखने को प्राप्त होगा। और अगर इस प्लेस पे अगर इस चीज़ की पॉसिबिलिटी है कि किसी भी प्रकार का कोरोजन हो सकता है तो उसको प्रॉपरली प्रिवेंट यहाँ पे करने के लिए हम लोग सिंगल या जो हमारा वो डबल होता है इपॉक्सी या हमारा जो होता है वेनिल उसकी कोटिंग करने का काम करते हैं, जिससे कि हम लोग जो कोरोजन के चांसेस हैं उसको बेसिकली यहाँ पे प्रिवेंट कर सके, रोक सकें। उसके बाद में अगर हम लोग इसका जो हमारा दूसरा पार्ट है उसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारा जो वॉल्व की बॉडी है या हाउसिंग है वो बेसिकली यहाँ पे होता है। तो अगर हम लोग अगेन इसमें आते हैं तो इसके अगर हम लोग अंदर का जो हिस्सा है वो देखें, अगर हम लोग यहाँ पे इसके जो अंदर का हिस्सा है उस पे आते हैं तो यहाँ पे जो अंदर का हिस्सा है ये हमारा इसकी हाउसिंग है, ये जो हमारा है जो कि इस, इस प्लेस पे इसके अंदर होगा वो हमारा बेसिकली यहाँ पे जो हाउसिंग है या जो हमारा वॉल्व की बॉडी है वो यहाँ पे होता है। तो अगर हम लोग इसको डायग्राम में देखते हैं तो डायग्राम में अगर हम लोग इस प्लेस पे देखें तो ये हमारा जो हाउसिंग या बॉडी है उसका बेसिकली यहाँ पे स्ट्रक्चर है। तो इसके बारे में हम लोग अच्छे से बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारा वॉल्व की बॉडी या हाउसिंग होती है उसके बारे में बात करते हैं तो ये अधिकतर जो हमारा नाइलॉन है या हमारा वो डेलरिन है उसका ये मैन्युफैक्चर्ड होता है। इसको हम लोग यहाँ पे जो नाइलॉन या डेलरिन का प्रिपेयर करने का काम करते हैं। और इस कंडीशन में अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे जो हमारा होता है, कह सकते हैं कि बॉडी है या हाउसिंग है, उसमें हमें एक ओपनिंग देखने को प्राप्त होती है और ये जो ओपनिंग इसके अंदर होती है उसमें एक डिप ट्यूब हमें अटैच होते हुए देखने को मिलती है। एक जो हमारी वो डिप ट्यूब है वो इसके अंदर हमें कनेक्ट होते हुए देखने को मिलती है। तो अगर हम लोग जो हमारा डिप ट्यूब है उसके बारे में बात करते हैं तो इसके अंदर अगर ये ट्रांसपेरेंट होता तो इसके अंदर हम देखते कि एक यहाँ पे जो पाइप है वो यहाँ से हमारा कंटेंट का जो कंटेनर है उसके नीचे तक आते हुए देखने को मिलती है। वो जो ट्यूब है वो बेसिकली डिप ट्यूब होती है। तो ये जो हमारी वो डिप ट्यूब है ये हमारे यहाँ पे जो बॉडी या हाउसिंग है उससे हमें कनेक्ट होते हुए देखने को मिलती है और जिसके कारण हम लोग उसके साइज की एक ओपनिंग इसके अंदर रखते हैं। और इसका अगर जो डायमीटर है उसके रेंज के बारे में बात करें तो इसका जो डायमीटर है ओपनिंग का वो 0.013 से 0.080 इंच का डायमीटर इसका होता है। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हाउसिंग है उसके बारे में बात करते हैं तो हाउस में जो हाउसिंग है उसमें एक तो ओपनिंग हमने बात कर लिया और एक ओपनिंग वहाँ पे हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। अगर वो ओपनिंग हाउसिंग में अगर होती है तो उसको हम लोग वेपर टैप के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो अगर हम लोग जो वेपर टैप है उसके बारे में बात करते हैं तो ये इस प्लेस पे क्या करता है कि जो भी हमारी जो हमारा यहाँ पे होता है, कह सकते हैं वेपर टैप है, वो जो भी हमारा प्रोपेलेंट वेपोराइज होता है एक्सेस क्वांटिटी में अगर वेपोराइज हो रहा है तो उसको स्किप करने के लिए इसको हम लोग यूज़ करते हैं। जो लिक्विड प्रोडक्ट हमारा जब उसको हम लोग ओपन करते हैं तो लिक्विड प्रोडक्ट जो निकलता है उसके साथ में वेपर जो हमारा प्रोपेलेंट वेपोराइज होता है उसको स्किप करने के लिए यहाँ पे एक वेपर टैप, एक छोटा सा छेद हम लोग और यहाँ पे रखने का काम करते हैं। तो अगर हम लोग जो यहाँ पे हमारा होता है वेपर टैप उसके बारे में बात करते हैं तो इसका जो हमारा साइज है वो 0.013 से 0.080 इंच का हम लोग यहाँ पे इस रेंज का हम लोग जो वहाँ पे होल है जो कि वेपर टैप कहलाता है उसको रखने का काम करते हैं। तो आइए हम लोग इसको डायग्राम में देख लेते हैं, जो हाउसिंग है या जो बॉडी है उसको। तो यहाँ पे ये इसका जो है डायग्राम है इसके, तो इस कंडीशन में क्या है कि इसमें हम लोग जो हमारा ओपनिंग है इस साइड एक जो ओपनिंग है वो होता है जिसमें हम लोग जो डिप ट्यूब है उसको कनेक्ट करने का काम करते हैं, और इसमें एक जो होल है वो यहाँ पे होता है जो कि हमारा जो वेपर ट्रैप है वो बेसिकली कहलाता है। एक्सेस क्वांटिटी जो हमारे वॉल्व के अंदर वेपर आ जाती हैं प्रोपेलेंट की उसको स्किप कराने का काम करता है। उसके बाद में जो हमारा अगला कंपोनेंट है जो कि स्टेम कहलाता है, अब हम लोग उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग स्टेम के बारे में बात करते हैं तो ये भी जो नाइलॉन है या जो डेलरिन है उसका ही फॉर्म होता है। तो ये जो हमारा स्ट्रक्चर है ये हमारा स्टेम इस प्लेस पे बेसिकली कहलाता है। यहाँ पे हम लोग कुछ जो मेटल्स हैं उनको भी अपना जो स्टेम है उसको फॉर्म करने के लिए यूज़ करते हैं। जो ब्रास है या स्टेनलेस स्टील है उसको भी हम लोग स्टेम को फॉर्म करने के लिए यूटिलाइज करते हैं। और ये स्टेम क्या है, ये हमारा जो होता है कह सकते हैं कि हाँ, जो हमारा माउंटिंग कैप है और जो हमारा वहाँ पे जो गैस्केट है उन सबको प्रॉपरली एक अरेंजमेंट में लेके आने का काम करता है। और अगर हम लोग बात करते हैं तो ये जो स्टेम है इसमें हमें यहाँ पे कुछ ओरिफिक्स, कुछ छिद्र देखने को प्राप्त होते हैं। और अगर इसमें अगर जो एक छेद है अगर हमारे स्टेम में होता है तो उसकी जो डायमीटर की रेंज है वो 0.013 से 0.030 इंच के आसपास होती है। और अगर अगर उसमें हमें जो तीन ओरिफिस हैं वो देखने को मिलते हैं तो फिर उसका जो डायमीटर है वो 0.040 इंच के आसपास हमें देखने को मिलता है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग सिंपली यहाँ पे बात करते हैं तो जो हमारे यहाँ पे होते हैं ओरिफिस, जो हमारे यहाँ पे स्टेम्स होते हैं उसमें हमें एक या उससे अधिक जो ओरिफिस है, छिद्र है, वो स्टेम में हमें देखने को मिलते हैं। और अगर एक ओरिफिस है तो उसका जो डायमीटर का रेंज है वो 0.013 से 0.030 इंच है। और अगर हमारे जो ओरिफिस हैं वो अगर तीन होते हैं तो फिर वो 0.040 इंच के आसपास उसका रेंज होता है। उसके बाद में जो हमारा अगला यहाँ पे पार्ट है वो जो गैस्केट है वो कहलाता है। तो गैस्केट का स्ट्रक्चर हमारा इस तरीके का होता है। तो ये हमारा जो जो हमारे रबर्स होते हैं, वो लाइक जो हमारा यहाँ पे होता है वो बुना एन का हमारा वो रबर है या जो हमारा वो नियोप्रिन का जो यहाँ पे वो रबर होता है वो बेसिकली हम लोग इस प्लेस पे यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे नाम से इंडिकेटेड है, ये हमारा जो गैस्केट है वो है। तो ये क्या करेगा कि ये हमारा जो प्रेशर है उसको रिलीज़ होने नहीं देगा, मीन्स जो हमारे कंटेनर के अंदर प्रेशर क्रिएट होता है प्रोपेलेंट के कारण उसको प्रॉपरली मेंटेन करने का काम यहाँ पे ये इस प्लेस पे करता है। और अगर हम लोग बात करते हैं तो जो हमारे यहाँ पे गैस्केट्स होते हैं जिनको हम लोग जो हमारा बुना एन है या नियोप्रिन का रबर है उसका प्रिपेयर करते हैं, तो ये हमारे अधिकतर जो फार्मास्यूटिकल फार्मुलेशन है उनके साथ में हमें कंपैटिबल देखने को मिलता है। तो इनको हम लोग आसानी से अपने Pharmaceutical Aerosols में यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में जो हमारी अगली यहाँ पे असेंबली है वो स्टेनलेस जो हमारा स्प्रिंग है वो होता है। तो अगर हम लोग स्प्रिंग के बारे में बात करते हैं तो ये हमारा जो यहाँ पे होता है गैस्केट उसको एक प्रॉपर प्लेस पे होल्ड करने का काम करता है। और इस कंडीशन में अगर हम लोग बात करते हैं तो जो हमारा एक्चुएटर है उसको जब हम लोग प्रेस करते हैं, उसको जब दबाते हैं तो क्या होता है कि ये हमें रिलीज़ होते हुए देखने को मिलता है, या इसको हम लोग जब कह सकते हैं वो रिलीज इस प्लेस पे वो करते हैं तो क्या होता है कि हमारा जो वाल्व है वो हमें ओपन होते हुए देखने को मिलता है। और जो हमारा स्प्रिंग है वो फिर हमारा जब हम लोग वाल्व को छोड़ें तो फिर हमारा जो क्लोज्ड पोजीशन है उस पर हमारे वाल्व को रिटर्न कराने का बेसिकली काम करता है कि मैं जब उसको प्रेस करें तो क्या हुआ, वाल्व हमारा ओपन हो गया, कंटेंट बाहर निकल रहा है। जैसे ही हम लोग एक्चुएटर को रिलीज़ करते हैं, छोड़ देते हैं, तो फिर क्या हो कि हमारा जो क्लोज जो पोजीशन है उस पर हमारा वाल्व रिटर्न होते हुए हमें देखने को प्राप्त हो। इसके लिए हम लोग स्टेनलेस स्टील की स्प्रिंग को बेसिकली यूज़ करते हैं। तो अधिकतर हमारा जो स्टेनलेस स्टील की स्प्रिंग है उसको हम लोग अपने एरोसॉल के पैकेज में यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से जो हमारा यहाँ पे स्प्रिंग है वो इसके अंदर ये सब जो हमारी यहाँ पे असेंबली है वो जब आपस में यहाँ पे सेट हो जाती हैं और वो डिप ट्यूब जब यहाँ पे अटैच हो जाता है तो फिर ये एक प्रकार का हमारा क्लोज्ड जो सिस्टम है उसको फॉर्म करता है। और इसके बाद में हमारा कंटेनर इसके साथ में हमें अटैच होते हुए देखने को मिलता है। और जब हम लोग जो एक्चुएटर है उसको जब प्रेस करते हैं, इसको दाबते हैं, तो क्या होता है कि हमारा जो कंटेंट है वो इसमें से हमें स्प्रे के फॉर्म में, फोम के फॉर्म में या ड्राई पाउडर के फॉर्म में हमें यहाँ पे निकलते हुए देखने को प्राप्त होता है। और ये सब जो हमारी यहाँ पे होती हैं, कह सकते हैं असेंबली, वो हमारे जो भी कंटेंट है उसको एक प्रॉपर फॉर्म में हमारे कंटेनर से बाहर करने के लिए वो डिलीवर, और जब रिक्वायरमेंट हो तब उसके बाद में उसको क्लोज करने में भी हमें सिंपली हेल्प करने का काम करता है। और इसमें जो हमारा अंतिम कंपोनेंट है, अंतिम पार्ट है, वो हमारा डिप ट्यूब यहाँ पे बेसिकली होती है। तो डिप ट्यूब क्या है, ये हमारा जो वॉल्व है उससे एक पाइप टाइप की आती है और वो हमारे जो कंटेनर है उसके हमें एंड पे जाते हुए देखने को मिलती है, जिससे कि वो अंदर के कंटेंट को उस ट्यूब के थ्रू हमारे जो वहाँ पे वाल्व है वहाँ तक लेके आता है और उससे हमें बाहर निकलते हुए कंटेंट देखने को मिलता है। तो जो हमारी यहाँ पे वो डिप ट्यूब होती हैं वो अधिकतर जो हमारा पॉलीथिलीन है उसकी हम लोग इस प्लेस पे यूज़ करते हैं, या जो हमारा होता है पॉलीप्रोपाइलीन उसकी डिप ट्यूब्स को हम लोग बेसिकली यहाँ पे यूज़ करते हैं। और जो हमारी डिप ट्यूब है उनका जो डायमीटर है वो अप्रॉक्सीमेटली उसके अंदर का जो डायमीटर है वो अप्रॉक्सीमेटली 0.120 इंच से लेकर के 0.125 इंच के डायमीटर के डिप ट्यूब को हम लोग यूज़ करते हैं। अगर हमारा कंटेंट हाईली विस्कस है, काफ़ी गाढ़ा है, तो उस कंडीशन में ये जो हमारा यहाँ पे इसका डायमीटर है वो थोड़ा सा हम लोग ज़्यादा यूज़ करते हैं, जो कि 0.195 इंच के डायमीटर तक के डिप ट्यूब को हम लोग बेसिकली यहाँ पे यूज़ करते हैं। और जो डिप ट्यूब है इसके थ्रू हमारा कंटेंट हमारे कंटेनर से बाहर निकल के वॉल तक आने का काम करता है और फिर डिज़ायर्ड फॉर्म में हमारे वॉल से बाहर कंटेंट निकलने का काम करता है। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं तो जो हमारा इसका दूसरा टाइप है वो है हमारे मीटरिंग वाल्व। तो अगर हम लोग मीटरिंग वाल्व के बारे में बात करते हैं तो जो अगर हमारी जो ड्रग है वो काफ़ी पोटेंट ड्रग है, काफ़ी वहाँ पे जो हमारी सेंसिटिव और अच्छी ड्रग है, तो उस कंडीशन में उसका वेस्टेज हमें वो रिक्वायर्ड नहीं होता है। वहाँ पे हमें एक निश्चित अमाउंट सब्सटेंस को ही वहाँ पे डिलीवर करने की आवश्यकता होती है। तो उस कंडीशन में हम लोग यहाँ पे मीटरिंग वाल्व्स को बेसिकली यूज़ करने का काम करते हैं। और अगर हम लोग इसके ऑपरेशन के प्रिंसिपल के बारे में बात करते हैं कि, कि ये यहाँ पे किस सिद्धांत पे वर्क करता है, तो यहाँ पे एक जो हमारा इसके अंदर वो चैम्बर टाइप का होता है जिसका जो साइज है वो इस चीज़ को वहाँ पे वो डिटरमाइन करता है कि कितना अमाउंट हमारा जो उस प्लेस पे मेडिकेशन है वो डिस्पेंस्ड होगा, वो हमारे उस चैम्बर के साइज के ऊपर बेसिकली डिपेंड करता है। तो हमारा कंटेनर जो हमारा कंटेंट है पहले चैम्बर में आ जाता है और फिर चैम्बर से सारा कंटेंट हमें बाहर निकलते हुए देखने को मिलता है। तो हमारा जो चैम्बर है उसके अंदर जितना हमारा सब्सटेंस आ जाएगा उतना ही हमें डिलीवर होते हुए देखने को मिलेगा। मीन्स ये जो हमारा चैम्बर है उसका साइज इस चीज़ को डिटरमाइन करता है कि कितने अमाउंट में हमारा सब्सटेंस हमें डिस्पेंस होते हुए बाहर निकलते हुए देखने को प्राप्त होगा। तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे कह सकते हैं 50 से 150 एम जी प्लस माइनस अगर हम लोग 10% वो ले लें तो हमारा जो लिक्विड मटेरियल है वो हमें अपने इससे एक बार में डिस्पेंस होते हुए देखने को मिलता है। इस टाइप के वॉल्व से हमें डिस्पेंस होते हुए देखने को प्राप्त होता है। मीन सिंपली कह सकते हैं कि अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे 50 टू 150 एम जी का जो हमारा लिक्विड कंटेंट है वो एक बार में हमें डिस्पेंस होते हुए बाहर निकलते हुए देखने को मिलता है। उसके बाद में जो हमारी अगली यहाँ पे है कह सकते हैं असेंबली, हमारा अगला कंपोनेंट है जो कि एक्चुएटर कहलाता है। अब हम लोग उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो एक्चुएटर के बारे में अगर हम लोग बात करते हैं तो ये जो Actuators होते हैं वो हमारा जो यहाँ पे एरोसॉल का प्रोडक्ट है उसमें इस चीज़ को इंश्योर करने का काम करते हैं कि जो भी हमारा उसके अंदर का कंटेंट है वो डिज़ायर्ड फॉर्म में और एक प्रॉपर फॉर्म में हमें डिलीवर होते हुए देखने को प्राप्त हो, जो एक्चुएटर से ही हमें कंटेंट बेसिकली बाहर निकलते हुए देखने को मिलता है। तो लाइक जो आप डिओड्रेंट वगैरह यूज़ करते हैं तो जब जो उसके ऊपर का एक पोर्शन होता है जिसको पुश करते हैं तो वहाँ पे एक छोटा सा होल होता है, तो कंटेंट उसी में से हमें बाहर निकलते हुए देखने को मिलता है। और इसको हम लोग यहाँ पे जो बटन है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं, या सिंपली अगर हम लोग इसको टेक्निकली बात करें तो इसको हम लोग Actuators के नाम से इंडिकेट करते हैं। और ये जो एक्चुएटर है या ये जो हमारे होते हैं कह सकते हैं बटन्स हैं, ये यहाँ पे प्रॉपरली स्पेशली यहाँ पे डिज़ाइंड होते हैं और ये हमारे जो वाल्व का स्टेम है उसमें हमें प्रॉपरली फिट होते हुए देखने को मिलते हैं। और जब ये हमारे वाल्व के स्टेम में प्रॉपरली फिट हो जाते हैं तो जब हम लोग इसको प्रेस करते हैं तो फिर उस कंडीशन में क्या होता है कि ये हमें यहाँ पे आसानी से ओपन और आसानी से क्लोज होते हुए, वाल्व को क्लोज करते हुए हमें देखने को प्राप्त होते हैं। और ये हमारा जो एरोसॉल का Package है उसका एक काफ़ी इंटीग्रल अभिन्न अंग होता है, इंटीग्रल पार्ट यहाँ पे होता है। तो जब हमारा वाल्व है अगर उसके अंदर एक्चुएटर नहीं है तो फिर उसके अंदर से कंटेंट को बाहर निकालना काफ़ी मुश्किल होता है। अक्सर हम लोगों के साथ होता है कि जो भी उसका कैप है या जो उसका वहाँ पे एक्चुएटर है वो वो किसी ने अगर उसको निकाल दिया तो क्या हुआ, फिर हमारा कंटेंट उसके अंदर रह जाएगा, उसको हम लोग यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो ये हमारा जो एरोसॉल का Package है उसका एक इंटीग्रल पार्ट होता है। तो अगर हम लोग एक्चुएटर के बारे में बात करते हैं तो हमारा कंटेंट किस फॉर्म में डिलीवर होना है उसके यहाँ पे बेसिस पे हम लोग जो हमारा जो हमारे स्प्रे Actuators होते हैं वो यूज़ करते हैं, फोम Actuators को हम लोग यूज़ करते हैं, जो हमारा होता है सॉलिड स्ट्रीम एक्चुएटर उसको यूज़ करते हैं, या स्पेशल पर्पज़ जो स्पेशल एप्लीकेशन जो हमारे Actuators हैं उनको बेसिकली यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे अलग-अलग टाइप के हमारे ये Actuators होते हैं और हमारा एक्चुएटर किस टाइप का है वो इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि किस फॉर्म में हमें कंटेंट को वहाँ पे एक्सपेल आउट करना है। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला है वो है हमारा स्प्रे एक्चुएटर। तो अगर हम लोग स्प्रे एक्चुएटर के बारे में बात करते हैं तो ये यहाँ पे क्या करता है कि जो हमारा प्रोपेलेंट की स्ट्रीम होती है और जो हमारा वहाँ पे होता है कह सकते हैं प्रोडक्ट हमारा कंसंट्रेट होता है, उसको यहाँ पे जो है एक कह सकते हैं कि ड्रॉप स्मॉल ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में या स्प्रे के फॉर्म में यहाँ पे डिस्पेंस करने का काम करता है, बाहर निकालने का काम करता है। तो जो भी हमारा प्रोपेलेंट की स्ट्रीम है और हमारा प्रोडक्ट कंसंट्रेट है उसको एक स्मॉल ड्रॉपलेट या स्प्रे के फॉर्म में हमारे कंटेनर से बाहर जो वहाँ पे निकालने के लिए हमारा स्प्रे एक्चुएटर को हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं। और इसमें क्या होता है कि हमारे कुछ ओरिफिस इसके अंदर छिद्र हमें देखने को प्राप्त होते हैं, कुछ ओपनिंग्स होती हैं या जो ओरिफिस है वो हमें यहाँ पे स्प्रे एक्चुएटर में देखने को मिलते हैं। और जब इसके थ्रू कंटेंट बाहर निकलता है तो वो जो ओरिफिस है, छिद्र है, जब उनसे वो वहाँ पर निकलता है तो वो छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में हमें स्प्रे के फॉर्म में अपने कंटेंट से बाहर निकलते हुए देखने को मिलता है।
तो हमारा जो स्प्रे एक्चुएटर है उसमें जो हमारी ओपनिंग्स होती हैं वो अधिकतर यहाँ पे एक से तीन हमें देखने को मिलती हैं, एक से तीन नंबर में हमें देखने को मिलती हैं। और अगर इनके डायमीटर के बारे में बात करते हैं तो zero point zero one six से zero point zero four zero inch के डायमीटर के ओरिफिस हमें यहाँ पे स्प्रे एक्चुएटर में देखने को मिलते हैं। और यहाँ पे क्या होता है कि जो भी हमारा स्प्रे है उसका क्या डिज़ायर्ड पार्टिकल साइज होगा, मीन्स हमारा जो स्प्रे फॉर्म हो रहा है उसके अंदर जो ड्रॉपलेट्स फॉर्म होंगी उसका क्या वहाँ पे एक तरह से वो साइज होगा, वो किन चीज़ों पे डिपेंड करता है। तो यहाँ पे जो हम लोग एक्चुएटर का हमारा यहाँ पे ओरिफिस होता है उसका जो, जो उसके ऊपर हमें डिपेंड करते हुए देखने को मिलता है, या जो प्रोपेलेंट है वो उसका जो वेपोराइजेशन है वो कितना वेपर के फॉर्म में कन्वर्ट होता है उसके ऊपर हमें प्रॉपरली डिपेंड होते हुए देखने को मिलता है। तो अगर हमारे एक्चुएटर का जो ओरिफिस है और प्रोपेलेंट का जो वेपोराइजेशन है उसका एक प्रॉपर कॉम्बिनेशन अगर हम लोग यूज करते हैं तो हम लोग वहाँ पे डिजायर्ड पार्टिकल साइज की स्प्रे को फॉर्म कर सकते हैं। तो अगर हम लोग इसके एग्जाम्पल्स के बारे में बात करते हैं तो जो हमारे यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के जो बैंडेज के ऊपर स्प्रे करते हैं वो यहाँ पे होते हैं, जो हमारे यहाँ पे होते हैं कह सकते हैं एंटी सेप्टिक स्प्रे हैं वो यहाँ पे हमारे इसके एग्जाम्पल हैं, या जो लोकल एनेस्थेटिक्स यूज करते हैं या जो फूड प्रिपरेशंस हैं वहाँ पे हम लोग बेसिकली स्प्रे को यहाँ पे यूज़ करते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग अगला जो हमारा एक्चुएटर का टाइप है अगर उसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारे फोम Actuators यहाँ पे होते हैं। तो अगर हम लोग जो स्प्रे एक्चुएटर है उसके उससे यहाँ पे फोम एक्चुएटर को कंपेयर करते हैं तो उसमें इसमें हमें यहाँ पे जो ओरिफिस है वो थोड़ा लार्ज साइज का देखने को मिलता है। ये इसका जो साइज है zero point zero seven zero से zero point one two five inch diameter का ओरिफिस हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। मीन सिंपली कह सकते हैं कि स्प्रे एक्चुएटर में जो ओरिफिस है, छिद्र है, उसका साइज छोटा होता है और जो हमारा यहाँ पे फोम एक्चुएटर है उसमें उसके कंपैरिजन में हमें बड़े साइज का ओरिफिस हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। और इस कंडीशन में अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे जब हमारा जो आ, कह सकते हैं प्रोडक्ट है जब हमारे ओरिफिस से बाहर निकलते हुए देखने को मिलता है तो उसका वहाँ पे एक्सपेंशन होता है, वो वहाँ पे हमें फैलते हुए देखने को मिलता है। और जब ये जो कंटेंट है वो फैलता है तो फिर हमें प्रॉपर फोम का फॉर्मेशन यहाँ पे होते हुए देखने को मिलता है, फोम हमें प्रॉपरली डिस्चार्ज होते हुए यहाँ पे देखने को मिलता है। तो जो कंटेंट है वो वहाँ पे एक जो हम कह सकते हैं उसका साइज अलग है, जैसे ही वो ओरिफिस से बाहर आता है वो एक्सपेंड होता है, मीन्स वो वहाँ पे फूलता है, फैलता है, तो उस कंडीशन में वो हमें फोम के फॉर्म में वहाँ पे निकलते हुए देखने को मिलता है। उसके बाद में जो हमारा अगला है वो है हमारा सॉलिड स्ट्रीम एक्चुएटर। तो अगर हम लोग जो सॉलिड स्ट्रीम Actuators हैं उनके बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो भी हमारा कंटेंट होता है वो या तो जो हमारे होते हैं सॉलिड उसके फॉर्म में हमें डिस्पेंस करना होता है, या जो हमारे वो होते हैं सेमी सॉलिड उसके फॉर्म में हमें डिस्पेंस करना होता है। तो अगर हम लोग जो हमारे इसके एग्जाम्पल लें कि अगर जो हमारा एरोसॉल है उसके अंदर से जो पाउडर है उसको हमें वहाँ से वो डिस्पेंस करना है, या अगर कोई ऑइंटमेंट वगैरह उसके अंदर पैक है तो उसको अगर वहाँ पे वो डिस्पेंस करना है तो फिर हम लोग यहाँ पे सॉलिड स्ट्रीम Actuators को यूज़ करते हैं। और इस कंडीशन में हम लोग अगर बात करते हैं तो यहाँ पे जो हमारे फोम Actuators हैं उसी की तरह जो हमारा कह सकते हैं उतना ही बड़ा हमारा यहाँ पे इसका भी जो ओरिफिस है वो हमें देखने को मिलता है, छिद्र देखने को मिलता है। उसके बाद में जो हमारा यहाँ पे अंतिम है वो है स्पेशल एक्चुएटर। तो अगर हम लोग स्पेशल एक्चुएटर के बारे में बात करते हैं तो जो भी हमारा वहाँ पे होता है मेडिकामेंट, उसको जो हमारा वहाँ पे एक तो वो डिलीवर उस प्लेस पे करने के लिए हम लोग स्पेशली जो हमारे वो डिज़ाइंड Actuators हैं उनको यहाँ पे यूज़ करते हैं, जिससे कि जो हमारा यहाँ पे मेडिकामेंट है उसको हम लोग स्पेसिफिक साइट पे जहाँ पे उसकी रिक्वायरमेंट है वहाँ पे उसको हम लोग वहाँ पे प्लेस कर सकें, वहाँ पे उसको डिलीवर एक तरह से कर सकें। तो इसमें जो हमारा थ्रोट है, थ्रोट मतलब जो हमारा वो गला है अगर अंदर की ओर है तो उसमें एक हल्का सा पाइप टाइप की होती है जो कि हमारे थ्रोट तक जाती है और फिर वहाँ पे स्प्रे करने का काम करती है। उसके बाद में जो हमारे यहाँ पे वो नोज़ के एरोसॉल्स आते हैं उनमें जो इसमें भी क्या है कि वो हमारे जो नाक का छिद्र है उसके अंदर वो जाते हैं और उसके बाद में जो हमारा डिज़ायर्ड प्लेस है वहाँ पे अपना कंटेंट डिलीवर करने का काम करते हैं। ऐसा ही हमारा आई के जो हमारे एरोसॉल होते हैं या जो होते हैं वजाइनल एरोसॉल्स हैं उनमें हम लोग स्पेशल टाइप के Actuators को बेसिकली यहाँ पे यूज़ करते हैं और इससे हम लोग जो कंटेंट है वो उसको वहाँ पे स्पेसिफिक साइट पे डिलीवर करने का काम करते हैं। तो I think so जो हमारा यहाँ पे है एरोसॉल Package उसके जो कंपोनेंट हैं वो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.